तो दोस्तों ये रहा हमारे पास Realme C33 mobile। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, अभी अभी दोस्तों नया नया लेके आए हैं। तो दोस्तों मैं पूरी सेटिंग चेक करके देखा तो दोस्तों इसमें कहीं भी app hide का ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो दोस्तों आज की इस video में हम आपको यही बताने वाले हैं कि Realme C33 mobile में ऐप को हाइड कैसे करेंगे। दोस्तों अगर आपके पास कोई भी पर्सनल ऐप है और आप उसको छुपाना चाहते हैं, यानी कि छिपाना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल ही आसान तरीके से छिपा सकते हो। अगर सेटिंग में जाओगे तो कहीं भी आपको फीचर नहीं मिलेगा। अगर आपको हाइड करना है तो इसके लिए दोस्तों आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों बिना एप्लीकेशन के आप Realme C33 mobile में किसी भी ऐप को हाइड नहीं कर सकते हो। तो ऐप को हाइड करने के लिए आपको यहाँ से अपना प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स में लिख देना है माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर। जैसे दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर लिख के सर्च करोगे तो आपको ये वाला एप्लीकेशन देख लेना है, पहले नंबर पे आ जाएगा। तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप अब आप इसको ओपन कर देना है। जैसे दोस्तों आप ओपन कर दोगे तो यहाँ पे आपको गेट स्टार्ट का ऑप्शन आएगा। तो इसको दोस्तों इस तरह से आपको करने के बाद आपको गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों गेट स्टार्ट पे क्लिक कर दोगे तो आपको यहाँ पे परमिशन कुछ मांगेगा, उसको परमिशन दे देना है। परमिशन देने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर दोगे तो आपको यहाँ पे स्किप कर देना है। यहाँ पे कुछ देखना नहीं है, आपको डायरेक्ट स्किप कर देना है। जैसे आप यहाँ पे स्किप कर दोगे तो आपको यहाँ पे ओके कर देना है। जैसे ओके कर दोगे अब दोस्तों आप यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाएगा, तो कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दोगे तो लेट्स गो का ऑप्शन आएगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक कर दोगे दोस्तों आपके यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है, यहाँ पे सेट एज डिफॉल्ट पे क्लिक करके यहाँ पे डू नॉट शो अगेन पे टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पे ओके कर देना है। जैसे आप ओके कर दोगे तो आपको यहाँ पे दूसरे वाले नंबर पे टिक रहेगा, तो आप यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर पे यहाँ पे टिक कर देना है। जैसे आप टिक कर दोगे तो अब आपका पूरी सेटिंग हो जाएगी। अब दोस्तों आप डायरेक्ट आ जाओगे अपने ऐप डोर में, तो ऐप डोर को आपको इस तरह से ऊपर को स्क्रॉल करना है। जैसे स्क्रॉल कर दोगे तो आपको यहाँ पे आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट दिखेगा, तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे हिडन apps का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कर दोगे तो आपको यहाँ पे हाइड ऐप पे क्लिक कर देना है। जैसे आप हाइड ऐप पे क्लिक कर दोगे तो आपके यहाँ आपके मोबाइल में जितनी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल रहेंगी सारी एप्लीकेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। अब जिस एप्लीकेशन को आपको हाइड करना चाहते हो, जिस एप्लीकेशन को हाइड करना है उसको यहाँ से टिक कर देना है, यानी कि सेलेक्ट कर देना है। तो यहाँ से हम अपना फेसबुक हाइड करेंगे, तो फेसबुक पे यहाँ को सिलेक्ट किया और यहाँ से अपना फाइल्स ले लेंगे, फाइल्स पे को सिलेक्ट किया। अब दोस्तों मैं यहाँ पे फाइल्स और फेसबुक को यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे डन कर देना है। जैसे डन कर दोगे तो ये सक्सेसफुली हाइड हो जाएंगी, लेकिन दोस्तों इनमें अभी कोई भी लॉक नहीं लगा हुआ है। तो दोस्तों लॉक अगर आपको लगाना है तो इसके लिए आपको सेटिंग का ऊपर ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो सेटिंग पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ से आपको सेट पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा, तो इसके सामने ठीक ये इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे स्किप कर देना है। जैसे आप यहाँ पे स्किप कर दोगे, अब जो भी आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना है ऐप को लॉक करने के लिए वो पासवर्ड यहाँ से बना लेना है। तो दोस्तों यहाँ से हम बना लेते हैं।
बनाने के बाद दोस्तों एक बार फिर से कंफर्म कर देंगे सेम वही पासवर्ड। कंफर्म करने के बाद दोस्तों आपका पासवर्ड भी पड़ जाएगा और आपकी ऐप भी हाइड हो जाएगी। अब दोस्तों आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ जो मैंने app hide किया था उसको यहाँ पे वो दिखाई देती है या नहीं। दोस्तों यहाँ से मैंने फेसबुक और फाइल्स लिया था तो वो यहाँ पे कहीं भी नहीं दिखाई दे रही, यानी कि सक्सेसफुली हाइड हो चुकी है। अब दोस्तों आपने जो app hide किया था उसको अगर आपको चलाना है तो चलाएंगे कैसे, इसके लिए आप यहाँ पे राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट दिखेगा, थ्री डॉट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से दोस्तों हिडन apps का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आपने जो भी वहाँ पे पासवर्ड बनाया था वो आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे आप वो यहाँ पे डाल दोगे तो आपकी हाइड वाली ऐप यहाँ पे आ जाएगी, यहाँ से आप देख सकते हो, चला सकते हो। अब दोस्तों अगर आपको इसको अनहाइड भी करना चाहते हो तो अनहाइड करने के लिए आपको इसके सामने अनहाइड का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर जैसे क्लिक कर दोगे आपकी वो एप्लीकेशन अनहाइड भी हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से आप Realme C33 mobile में ऐप को हाइड कर सकते हो बिल्कुल ही आसान तरीके से। दोस्तों video से आपको सही जानकारी मिली हो तो प्लीज़ video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर।